भारत के महान क्रांतिकारी शहीद भगत सिंह जी की जयंती पर उन्हें कोटि कोटि नमन करता हूं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में हमारे युवाओं ने अपने साहस और वीरता का अद्भुत परिचय दिया। उसमें से एक युवा भगत सिंह जी, जिन्होंने देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दी, कुर्बानियां दी और आज भी शहीद भगत सिंह जी की कुर्बानी बलिदान हमारे नौजवानों को नई प्रेरणा देती है। वो एक ऐसे पराक्रमी थे जिन्होंने देश सेवा के लिए उस समय कम उम्र के अंदर भी किस तरीके से भारत के अंदर क्रांतिकारियों के अंदर एक नया जोश आए, नया उत्साह आए, इसलिए उन्होंने बलिदान देकर भारत के उस समय नौजवानों को एक नई दिशा देने का काम किया। उनका सपना था कि हम भारत को आज़ादी दिलाने के बाद एक शोषण मुक्त समाज का निर्माण करना, और आज हम सबको भगत सिंह जी से प्रेरणा लेने की आवश्यकता है कि जिस कम उम्र के अंदर उन्होंने देश के प्रति बलिदान दिया, कुर्बानियां दी और जिस तरीके का देश के प्रति उनका समर्पण था, आने वाली पीढ़ी उनसे प्रेरणा ले और हमारा समाज में क्या कंट्रीब्यूशन हो सकता है, हमारा समाज में क्या योगदान हो सकता है, हम इस देश को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, इसके लिए हमें शहीद भगत सिंह जी से प्रेरणा लेने की आवश्यकता है। मुझे साथियों ये कहने में गर्व हो सकता है कि आज इस 75 साल की आज़ादी में भारत ने एक नए कीर्तिमान हासिल किए। हमारे नौजवानों ने समाज क्षेत्र के अंदर, विज्ञान के अंदर, तकनीकी के अंदर, सेना के अंदर, हर क्षेत्र के अंदर अपने कीर्तिमान हासिल किए। हमारे नौजवानों की बौद्धिक क्षमता अटूट है, सामर्थ्य है, शक्ति है, आत्मविश्वास है। इसके साथ साथ हमें देश के प्रति समर्पण और सेवा का भाव और पैदा करने की आवश्यकता है। सरदार भगत सिंह जी की जयंती हमें इसी तरीके की प्रेरणा देती है कि देश के लिए मेरा भी कुछ न कुछ योगदान हो और किस तरीके से भारत विकसित राष्ट्र बने, इस संकल्प को जो प्रधानमंत्री जी ने लिया था, उस प्रधानमंत्री जी के संकल्प को मैं क्या योगदान दे सकता हूं, यही सच्ची श्रद्धांजलि शहीद भगत सिंह जी की होगी। आप सबको पुनः शहीद भगत सिंह जी की जयंती पर आपको बहुत बहुत नमन करता हूं। मुझे आशा है भारत का नौजवान शहीद भगत सिंह जी से प्रेरणा लेकर इसी तरीके से देश सेवा, राष्ट्र सेवा के लिए जुटा रहेगा। धन्यवाद।